रच्च के हसाया, रच्च के रुलाया, मैंने दिल लिखो के इसक कमाया और आगे नहीं, क्लास सुरू हो चुकी है, हलो साथियों, बहुत-बहुत स्वागत है आप सभी का PBR स्टड़ी में उमीद है कि आप सभी अच्छे होंगे, और इन्हीं उमीदों के साथ आज का सेसन सुरू होता है सब कुछ बढ़िया चल रहा है, तो फिर हम लोग आगे बढ़ें थोड़ा बहुत कभी-कभी गाना वाना गालिया करिए आगे सभी, क्या-क्या होने माला है, सबसे पहले मैं स्लाइड में दिखा देता हूँ, उसके बाद फिर आगे बढ़ेंगे आज मैंने थोड़ी सी तैयारी किया था इस क्लास के पहले, जो कि मैं आपका टाइम बचाऊंगा और कुछ लोगों ने मेरे गाना भी सुन लिया होगा, स्टार्टिंग में मुझे लगता है सायद सुन लियो काँ? चलो सुन लेना चाहिए प्रेक्टिस करना चाहिए, जारी रहना चाहिए कुछ चीज़ें आज पहले बनी हैं, देखो सलाइड पहले बनी होती तो अच्छा रहता है, मज़ा आता है कुश्चन बहुत सारे हो चुके हैं पहले कृष्णा बिट्टू अलका सिंग, प्रांजाल, स्वेता, एके, सिरोमनी सर्मा, अजय, धीरेश, अमर सिंग, पप्पु कुमार अठोर आ गया हो सभी? गाना सुन लिया हो का आजादा हस रहो? कृष्ण है सामने पीछे देखो यह मेरे ना अलारम का टून है, रच के हांसाया, रच के रुलाया, और मैंने दिल खोके इसक कमाया और उसने जो, कैसे इसके आगे है? मैंने जमी पर चांद बुलाया देखो तुम कुछ भी कर लो चांद बुला लो, चांद पर चले जाओ जिसको जो करना है, वो करके रहेगा गाना तो इसलिए बना है, चलो फिल हाल ठीक है तो आज की इंपॉर्टन बात ये है सभी हमें टेली गराम पर जरूर जोईन कर ले जोईन कर लिए हो तुम आगे बढ़े देखें पहले सब आई के एग नहाए चांद बुलाने के चक्कर में है, जो आए है वो बाग जा रहे चलिए भाईया मेरी आख न बहुत गुट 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 कुश हो रही इसमें ये लक्ष बैच का लाइब नमबर फॉर है ठीक है? लाइब नमबर फॉर है तीसरी कलास में प्रेक्टिस हुआ था ठीक है? उसके पीछे की कलास में भी कुछ चीजें पढ़ाई गई थी पहला द्याय है अभी ये सिकंड द्याय का कुछ चीजें मैंने पढ़ा दिया भले बीच में लेकिन अभी पहला पढ़ना है ये टॉपिक होंगे जो आज पढ़ना है यहाँ पर लिखा है न? कमेंट नहीं पढ़ना सबका कमेंट आ रहा चलो भाज या भाज अपवर्तक तथा गुड़ज ये चीजें हम लोग पढ़ेंगे गुड़ज को इंगलिस में मल्टीपल बोलते हैं इसका हिंदी में दूसरा नाम अपवर्त होता है इसको अपवर्तक विभाजा क्या गुड़नखन या इंगलिस में फैक्टर कहते हैं आईए बात करते हैं इंपवर्टन मतलब की आज ये डिस्टरब करके रखिए बताने का है गड़ रही है क्या चाहिए इसे मतलब की बात करो भाई बीन मतलब की दुनिया भी नहीं चलती है मतलब से चलती है देखो सबसे पहले है भाज संख्या फिर है अभाज संख्या इनको इंग्लिस में प्राइम नंबर बोलते हैं इनको कमपोजिट नंबर कहते हैं ओके आपको पता है आपने सुना होगा प्राइम और प्रीमियम चीजें जो की बिलकुल लगजरी होती है अलग होती है चलिए देखे ये चीजें आप तब पढ़ सकते हो जब आपको अपवर्तक और विभाजक के बारे में पता हो क्योंकि यहां पर पहले अपवर्तक की बात होगी तब इनके बारे में कुछ होगी तो मैं इनको ऐसे हराई भंदा के छोड़ देता हूं पहले अपवर्तक पढ़ेंगे विभाजक क्योंकि यहां उनका काम लगने वाला है न इनको देख लो प्यार से स्क्रीन साथ ले लो बाद में समझना इतना मैं छोड़ दिया हूँ हम बात करते हैं आप वर तक की क्योंकि सबसे पहले इसका काम लगेगा इधर लिख लो चच्चा ए चच्चा के चच्ची रुका हो अप वर तक देखें जैसे किसी का नाम इसकूल का नाम मालो पंकज है घर का नाम मोहित है तो लोगों वह बुलाँते नहीं है यह मुहिता सुनाता हुए लड़के अरे बुलाते नहीं बढ़के लोग बुढ़े लोग गर्जियन लोग है ना भई गाहत यात के लोग जनते होंगे कहने का मेरा यह मतलब है उसका नाम तो इसकूल में कुछ और घर पर कुछ और लेकिन लोग बुलाते कुछ और है यानि प्राड़ी वो यकट ही है उसके नाम डेर सारे हैं देखो यह मों कौन मुहिता होईता आएगे नहीं कौन कौन है वर्ति कवा और देखो चलो समझो यहां पर आगे मतलब की बात समझो अपवर्ति को साथी मेरे इसको कहते हैं गुड़ज यह इसका घर का नाम माल लो इसका एक नाम और है यह अपवर्ति को गुड़ज ठीक है गुड़न खंड पहले इनके सारे नाम जान लीजिए कहीं भी अगर इनका यूज होता है तो तुम जान जाओ इनहीं के बारें बात हो रही है ठीक है अपवर्ति को गुड़न खंड भी बोलते हैं इसको बिभाजक भी और इसको कुछ हूरो बोलते हैं यार रुको देखने तो कहीं से चीट चाट करके लिखता हूँ रुको एक मिनट वह देखो euchिटी बूलता ना कल्वा हा किसी का कल्लू नाम होता है कल्वा रखा देते हैं और अरे ऐसे नाम बिगाडने वाले लोग होते हैं कहीं कहीं किसी गाउं पैदा हो जाते हैं एक सिकेंड रुक जब आई या मतलब सिकेंड नहीं एक मिनट अरे तुम्हें लोग समझदार हो ऐसे थोड़े हैं जमीन से जुड़े हो यह लोग हो है ना रुके रहु है रुक जाना रहा चाच्चा जाने तो बटाओ जो भी और नाम होगा बात में बताते रहेंगे अपवर तक गुड़न खंड भी भाजक और किसी को याद आ रहा तो बता तो मुझे मुझे तेकर दो नाम इसका याद था भाईया एका इंगलिसीम फैक्टर बोला थे हो फैक्टर इसको बोलते हैं मल्टीप इनके नमोवाटेशर होते हैं का दू नाम भी होते हैं अब बताएंगे मिलेंगे तो अ कि और का बोलते हैं नो तंकी अगर कैन्ना का होईगा तो माटन कि सब करेंगे दे मतलब करका एक उकमेट नहीं कर रहा है बताता हूं तुम्हें दूको नला यग बिभाजक या गुड़नखंड ये क्या होते हैं जैसे एक नमबर ले लिया मैंने मानलो मैंने छोटका नमबर ले लिया 1414 तो देखो इसके गुड़नखंड 1 भी होंगे 2 भी होंगे सेबन भी होंगे 14 भी होंगे कितने लोग समझ गए कि ये इसके गुड़नखंड क्यूं है कैसे है समझ गए ना समझा रुका फिर सबर करा थोड़ता फली रखा देखे जब मैंने कहा कि 14 का फैक्टर 1 है इसका मतलब ये हुआ कि ये इसको पूरता संटिस्फाइड कर रहा है इस महेंगाई में इसके सारे खर्चे पूरे कर पा रहा है तब ही ये इसके साथ क्या है इसका फैक्टर है 111 जाब 1, 0 144 नीचे सेसफल 0 आ रहा है तो हम कहेंगे कि ये 1 से completely divide है ठीक है बतलब सारे नखड़े पूरा कर रहा है इसा बोलो साथ दून ये चवदा गटाने पर 0 आया यानि सेबन भी क्या है इसका पूरता सटिस्फाइड कर रहा है इसका फैक्टर है लेकिन अगर तुम जबर जस्ती बीच में 5 भी लिख लो गुसाइक तो का होगा जीरो सेबन नहीं आएगा चार आजाएगा इसका मतलब ये इसको पूरता सेटिस्फाइड नहीं कर रहा है इसकी चार इच्छाइए बची रह जा रही है चाहे वो गुलकपा वाला हो पकोड़ा वाला हो आईसक्रीम वाला हो और एक ठी कुलफी वाली चार इच्छाइए तो इच्छाइए कोई सेफ नहीं होनी चाहिए यानि कोई सेफ फल नहीं बचना चाहिए ठीक है समझ में आए कुछ की नहीं अभी समझोगे धीरे धीरे समझोगे चलो देखो अब इधर देखो अगर मैंने एक नंबर लिया दूसरा वो इन्हीं का छोटका भाहिए है यह चोटका भाहिन मानलो 13 इनके फैक्टर की बात करेंगे तो 1 और 13 होगा बस और कोई नहीं लेकिन यारे हो क्या आ रहा है भाई मेरा दिमाग काम कर रहा है नहीं सही तो बता रहा हूँ मैं सही बता रहा हूँ लगी इंदरे गड़ बड़ा रहा है चलो मेरा दिमाग थोड़ा देर चरने चला गया था घास पूस चलो देखो तो यह क्या है इसके फैक्टर है अपवर्तक हैं सबही समझ गया ना इतर वाला सही यह कोई दिक्कत नहीं यानि 14 का विभाजक भी वन है अपवर्तक भी वन है गुड़नखंड भी वन है तू भी वही है सेबन की भी वही रिस्ता लगता है और यह भी रिस्ते में जी जाई लगता है समझ गया है चले आगे बढ़े हैं चलो एक दो तीन चार पाच देखो तुम लोग जागते रहो मेरी कोशिस यह अगला देखो हाँ अपवर्त की बात करें अगर हम 14 की अपवर्त की बात करें अपवर्त का मतलब होता गुडच जैसे 14 का एक परकास तुम टेबल मान लो कि पोटीन टूजा ट्वंटी एट फोर्टीन थ्रीजा फोर्टी टू फोर्टीन फोर्जा फिप्टी सिक्स हमका नहीं आधरा पहाड़ा वाड़ा अरे कुछ दिन पहले की बात है आइसे सी बोर्ट की एक लर्की को में ट्यूसन बढ़ाना शुरू कर दिया का चार्ट की कि अब वह इंग्लीज टूंग्लीज बोलने लगी कि हम कहते हैं इसे पढ़ना चाहती है इका बोल नहीं सर जी हमें नहीं पता इसको इसा नहीं बोलते हैं इसको बोलते हैं 14 फोर्टीन फोर्जा फिफ्टी सीक्स है तो मैं उस कछा आड़ की लड़की से सीखा हूं यह टे तो 14, 4 जा 56 देखों इंगलिस में पढ़ने के लिए क्या ना आपको हिंदी में आना चाहिए और आपका दिमाग एक कदम आगे चलना चाहिए बस जैसे काओ ना 14, 4, 56 दिमाग में तुम पता 56 होगा इंगलिस में 56 बोल दो और 14, 75 होता है इंगलिस में बोलते हैं 70 तो बोल दो 14, 5 जा 70 समझ रहे हो ना ऐसे ही चलो तो ये क्या हो गया 14 का ये क्या है अपवर्थ है यानि गुड़ज है multiple है दोनों में अंतर समझो भया देखो फैक्टर जो है ये निश्चित है इनकी संख्या अनंद नहीं है लेकिन जो अपवर्थ है ये अनिश्चित है कुछ बकलोलोन का लग रहा होगा कि नहीं 14 दहम्मत 140 पे खतम होई जाए नहीं यह इसे इसे जाएगा 140 हो 56 ना यार 54 होई भाईया 154 ना इसके आगे और आगे बढ़ेगा ये 54 चौशाट अनसाट एक्सो अनसाट यानि हमारा कहने का यह मतलब है जो तुम नहीं समझे रहे है उसे समझो फैक्टर ऐसे निकालते हैं जैसे माल लो इसका हम 100 से गुड़ा कर दें स्वरी फैक्टर नहीं गुड़च तो यह 1400 भी क्या है इसका गुड़च है रुख जा यार फसगा देखो बतिया खुब रहे हो तुम लोग सेटिंग कर रहे हो न इंटरनेट वाला प्यार बड़ा खतनाक होता है कभी कभी न बेवी की चक्कर में बाबा से मुलाकात हो जाती है तो सावधान रहो सतर कर रहो और यह सब ना करो यह जो लड़की समझ के लड़का बात कर रहा लड़का समझ के लड़की बात कर रही न यह केवल तुम्हें जूटी तफली दे रहे हैं बस अब इसमें कुछ लोग के गारजियन भी चैटिंग कर लेते हैं चुप़ चुप़ बचवा जानी नहीं पाता है चलो देखो तो ये 14 का अगर हम 500 से भी गुड़ा कर दें तो भी इसका factor बनेगा अब ये factor नहीं बनेगा ये बनेगा इधर वाला multiple इधर देखे जाओ multiple बनेगा ठीक है तो 14, 75 अदूठी 0, 7000 देखो कहने का मतलब ये है मेरे भाई कि जो अपवर्तक होते हैं ये निश्चित होते हैं किसी भी संख्या के अपवर्तक निश्चित हैं लेकिन उनके गुड़ज जो हैं ये निश्चित नहीं है ये अनन्द हो सकते हैं जैसे इधर बन रहा है ना 7000 तक हो गया समझ रहो कि नहीं? समझ रहो कि नहीं? कि आजकल के पैरेंट्स भी वड़े साउधान हो गए हैं पता हैं कभी-कभी जैसे हमारे अगर टेली कॉलिंग में मेल बैठ जाते हैं फीमेल की जगह हम पीवीर स्टडी से फलाने बात कर रहा हूं मम्मी भी बोल रही है अगर कोई लड़की का अगर नाम है बोला हां भाई हां बोल नहीं बताओ अच्छा वह तो गई है कॉलेज गई कहीं गई है समझे रहे हो कि नहीं जो जो बताना तुम पूरी बात बतातों तुम पूरी इच्छा उसके बाद फिर बताती हूं मम्मी हूं कि कौन हूं तो इसलिए साव जहां रहा करो थोड़ा चलो तो आगे बढ़ें जैसे दफ ले लिया अब इसके फैक्टर क्या क्या हो सकते हैं इसके फैक्टर 1,2,5,10 ठीक है तो सभी समझ गए अपवर्तक क्या होता है गुडन खंड यानि विभाजा किये क्या है एक ऐसी संख्या जिससे भाग करने पर जीरो सेस्फल आए वो सभी संख्या है उस उक्त दी गई संख्या की क्या होती है अपवर्तक होती है या गुडन खंड होती है या विभाजक होती है या अंग्रेजिम बोलते हैं फैक्टर होती है समझ गए आगे बढ़े और गुडन खंड क्या है अरे गुडन खंड कोई तो फैक्टर बोलते हैं दूसरे नाम में अपवर्त को गुड़ज बोलते हैं मल्टीपल बोलते हैं ठीक है चले इनको देखो इसक्रीन साइट लो फट से चलो इसक्रीन साइट ले लो चुपे देखना अकेल ले कोई देखने न पाए इसमें इधर साइड अभ्यास प्रस्ण है थोड़ी सी और सी हम इसका जो है जो चीजें उन्हें किलियर कर दें फिर हम अभ्यास प्रस्ण में आएंगे चलो जैसे अगर मैंने ये संख्या लिखा कुश्चन मान लो कि संख्या 20 कि कितने अपवर्तक हो सकते हैं बताओ अपवर्तक का मतलब ये होता साथी कि इनको जिस जिस गिंती से भाग करें और जीरो से फ़लाए वो अपवर्तक है ठीक है और आउर का और दूसरा गुड़ज वाला है गुड़ज का मतलब ये होता है कि वो संख्या जो इसकी गुड़ज होगी इसकी इससे भाग करने पर जीरो से फ़लाना जाए ये बस देखो यानि अपवर्तक का मतलब है जो संख्या इसकी अपवर्तक है जैसे वन है तो ये इससे इसमें भाग किया जाएगा यानि इससे ये भाग करवाएगा लेकिन अगर हम इसके विभाजक को छोड़ कर अपवर्त की बात करें या गुड़ज की बात करें तो इसका गुड़ज अगर 20 है तो इसका मतलब 20 से भाग होगा और इसका गुड़ज अगर अगला 40 है इसके पहले वाले थोड़ा अगर बढ़ता ऐसे होगा इधर थे इधर को ठीक है इसे इसमें भी क्या होगा इस से समझ में आया तो संख्या सेम वही है इधर जो लिखे जा रहे है यह इसके गुड़ज है यह क्या है इसके गुड़ज है पीसके और जो यहां लिखे जा रहे है यह क्या है यह भाईया जो इधरे वाले हैं यह सभी इसके अपवर्तक है यानि विभाजक है या गुड़ण खंड है इधर क्या है इधर तो का दिखाता है आठ बार का एक ता दिमाग कद़ी बनाया यह जो पीरके का अंदर घेरा आया ना इका है अपवर्त या गुड़ण है सभी समझ गए तो संक्या बीज के कितने अपवर्त संभों है बताओ संक्या बीज के कितने अपवर्त संभों है देखो अपवर्त वहां से बनाया है जो होता है नहीं समापवर्त सुने आगना है ऐसे यह LCM का हिस्सा है समाप वर्तक यह HCF का हिंसा है बात करने वाले को मैं ब्लॉक कर रहा हूँ चलो भागो यहाँ निकल लो चलो अटो मोहिनी परजापती तुम्हें 5 मिनट के लिए मैंने ब्लॉक किया है सीवम कुमार बेटा तुमको भी 5 मिनट के लिए जो जो बात कर रहा है भाग लो यहाँ से तुरंद भागो यहाँ से इडिये लड़े वाली कलास तो चल रही है हम जाग रहे हैं सोई रहे हैं चुप चाप भागो यहाँ बात करने वाले चलो अटो चलो हो गया समझ गये तो इसके आनंत हैं कितने पूजा यादों ने सही जबाब दिया है आनंत अपवर्थ किसी भी संख्या का आनंत होता है ठीक है यहाँ पर हम किसी भी पूल संख्या की बात कर रहे हैं आगे चले चलिए संख्या लेलो इक्ठिया उर यह बताओ कि संख्या 56 की अपवर्थक बताओ जल्दी जल्दी अपवर्थक या विभाजा क्या गुडन खंड बताओ कितने संभव हैं कौन कौन बता लिया चला अब में पॉइंट पर आ जाएंगे बहुत देर नहीं करना है चलो संख्या 120 के अपवर्थक बताओ अपवर्थक नहीं यहाँ पर बिभाजक लिख लो इनका दूफर नम लिले घरे वाला बिभाजक जैसे किसी घर का नाम लक्षमी हो इसकूल का नाम आरती हो पर अंजल को बताओ कभी मंदिर आई हो तो मंदिर आई हो बता दो इनकी जिंदेगी में इसी में बतलब जाने वाली यह खतम इसकी अलामा इनकी लाइफ में कोई टार्गेट कोई उद्देफ नहीं चलो मैं इनको बलाग कर दिया इनकी मंदिर की इच्छा के साथ इनकी सारी इच्छा है पूरी इनकी अंतिम इच्छा थी ना वो चलो तो किस से किसी डिवाइड होगा 1, 2, 4 से भी होगा नहीं है और 6 से भी होगा है क्या नहीं आठ, आठ सते शपन आठ के पहले साथ आए च्छा 9 से भी होगा क्या नहीं होगा, 10, 11, 12, 13 किसे नहीं होगा 28 से भी होगा और 56, 56 से होगा ये इनके क्या है फैक्टर है 14 से भी होगा ये इतने ठीक है 120 के चलो ठीक है, सभी कर लोगे 6 भी हो जाएगा साथ होगा नहीं, आठ एक कम आठ, बचे गचार, आठ भी हो जाएगा 10 तो होगे जाएगा 11, 12 भी हो जाएगा बहुत फैक्टर आयारे करे, इतने पूरा दो के बाज आयारी कितने फैक्टर नहीं एक रे बताओ सुमित सरकार को मैं पर्मानेंट बलाक कर दिया हूँ बिटा, जिन्दगी भर के लिए, चलो और का का होगा 14, 75 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20 20 के आगे देख लेना अपना बताना मुझे, चलो 20 भी होगा क्या 20 चक्का 120 20, आप 20 तो होगा, 20 के पहले भी कुछ होगा क्या नहीं जान लो, मोटा मोटा लिख दो, 20, 30, 40 60, 120, यह सब तो हो भए करेंगे तो आईए अब मतलब की काम कर लेते हैं, भाई साहब चलो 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 फटा आग दे आजाओ बस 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 होईगा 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 सारा काम होईगा निपट गा अब यह फंस जात है यार वगली हमें चलिए देखिए हाँ तो आप तो मजेधार वाला पड़ोगे यार आप तो गल्फ्रेंड बॉर्फ्रेंड वाली बात होने वाली है जो तुम सुनना चाहते थे अब तक आप तो इनकी बात होगी जो भी इस्टूडेंट या इस्टूडेंटी पढ़ने आती है न जिंदगी नवकरी भले न मिले इने में से एक जरूर मिल जाता है सही बात है कि नहीं स्थे मुझको छोड़के मुझको नहीं मिला आप तक कोई पता नहीं का है देखो मतलब क्या है समझो वह इसे डारेक्ट थोड़े बता देंगे खां वहीं बताएंगे पहले मायत वाली कुछ बात आने दोसमें मिक्चर करके देखो अभी तक मैंने पढ़ा था क्या गुड़नखन जैसे संक्या 18 ले लिया न तो 18 के फैक्टर क्या क्या है 1 है 2 है 3 है 6 है 9 है और 18 खुद है ठीक है यानि इसके फैक्टर देखो तो 5 ठू है 5 ठू और इनके बढ़का भाई को ले लो समझदार हो चुके हैं जिन्दगी के सारे अनुभोल ले चुके हैं 18 के बाद हो ना 20 इनके फैक्टर सिर्फ और शुर्फ दूइटी है कि यह एक एक वह खूद है कि और 10 समझ रहे हो यानि पति-पतनी आ इसमें इसमें इनको पती मालें इनको पतनी मालें गर्योंग आ कि कभी गिंती नहीं होती है जो लोग समझदा रहे हो जानके होंगे हाइक सुप्रीम कोड भी मामला जा चुका था कोड ने भी का है कि पती पत्नी के साथ वो भी संभव हो है रह सकती कोई दिक्कत नहीं तो इसमें वो की संख्या कितनी है एक दो तीन चार्ट मतलब तुम इतना समझ लो कि ऐसी संख्या जिसके सिर्फ दो फैक्टर होंगे वो अभाज होगी यानि वो संख्या का फैक्टर वो खुद होगी एक वन होगी बाकी कोई नहीं होगी समझ रहे हो वो क्या होगी अभाज होगी और जिन में धेर सारे होंगे मतलब जैसे देखो जैसे मालो मैंने संखे ले लिया 12, अब 12 के factor 1 है और 12 तो है ही, लेकिन इनके अलावा और भी होंगे, तो वो भाज होगी, जैसे देखो इनके क्या है, 2 भी है, 3 भी है, 4 भी है, 6 भी है, 12 भी है, तो सफेद का सफेद का के अलावा, PR का भी 5 ठू है, ठीक है, कितना है, 5 है, तो इनके कोई लिमिट नहीं होती है, 4, 5, 6, 7 कुछ भी हो सकते हैं, समझ रहे हो ना, हाँ, हाँ, दहाई अंक में भी हाथ तक पहुंच जाते हैं, ऐसे लड़के-लड़कियां जो 6-6-8-8 साल से तयारी कर रहे हैं, यही लाहबाद परियाग राज में, यह कोई बड़ी बात नहीं है, यहाँ के अगर गारजियन देख रहे हैं, तो वो भी आप लोग, चंद सेखा राजाद पार्क यानि कंपनी गार्डन मोती लाल नहरू पार्क में, रात के चले जाओ, 9 बजे, 9 बजे तक खुला रहता है, इतना नवभवी हूँ मैं, 9 बजे रात के चले जाओ, वहाँ जाके देखो क्या-क्या होता है, समझ लेओ, वहाँ दहाई में रहने वाले होते हैं, एक के दस, इसमझ लेओ कि नहीं, आरे वहीं कठा हनी मिलेंगे तुम्हें, लेकिन अलग अलग बखती के साथ, तुम्हें अलग अलग को देख सकते हो, अलग अलग दिन, यह बोल रहा हूँ मैं, चलो तो ये चीजें थी आपके काम की जिनके parents देख रहे हैं वो समझ लें सावधान रहे हैं सतर करे हैं आपके बच्चे कहा जा रहे हैं देखो मैं सिकायत इफले कर रहा हूं कि सावधान हो जाएं सब चलें आगे तो इसके factor 13 के कितना होंगे 1 out 23 मुझे उमीद है कि आप भाज अभाज सीख गए हैं कोई doubt किसी को नहीं न ऐसी संख्या जिसके सिर्फ और सिर्फ दो फैक्टर होंगे दो गुड़न खंड विभाजक होंगे वह अभाज होगी आगे चले 31 भी इसका ऐसे हो जाएगा चलो आगे बढ़े देख लो इसको स्क्रीन साड ले लो फट से चलो फट से स्क्रीन साड लो आईए तो अब हम कुश्चन करवा देते हैं यहां पर जो लिखे रखे हैं भाईया बहुत मेनाद से लिखे रहे हैं नो चलो देखा बतावा फटा फट कुश्चन नंबर पहला जवाब दीजिए आरती समझ में आ रहे हैं आरती राय वर्तिका मनीशा मोहिनी मोहिनी दक्स वांसी यतना खतरनाग नाम लिखे के कहे रहा तो का है मिया खलीफा कहां से आ गई नहीं ने पढ़लो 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 तुम भी सब कुछ करके पुरसत पा गई हो चलो पढ़ो देखो इदर फास्ट कुश्चन है इसमें A, B, C, D कई आपसन है अगर C वाला है तो आप 1C लिखोगे अगर D लिखोगे मनलब D वाला है तो 1D इस तरीके के कमेंट करोगे A वाला है तो 1A चलो बहुत अच्छा निम्न में कौन अभाजे संख्या नहीं है इसमें सभी संख्या अभाजे है और एक संख्या ऐसी है जो अभाजे नहीं है बताव कौन सी संख्या है जो अभाज नहीं है भाई साहब यह B वाली है 1 B सही है देखो कोशिज नहीं कर रहे हो तुम लोग बेमानी ना करो चलो बताव अगला सिक्यंड में अगर B सही है तो 2 B लिखोगे A सही है तो 2 A वर्तिका सिंग नुपूर अखिलेश कुमर चल मेरे भाई कह रहा है कि निमन में सबसे छोटी अभाज संख्या अभाज संख्या भाईया ऐसी संख्या जिसके कम से कम कम से कम नहीं सिर्फ और सिर्फ दो ही फैक्टर हो एक तो 1 हो और एक वो संख्या खूद हो ठीक है तो अगर तुम 1 के बारे में लोगे तो इसके फैक्टर 1 तो है लेकिन इसका गवाज दूसरा नहीं है तो ये 1 जो है ना भाज्य है ना भाज्य है याद रखना ठीक है यानि इसके लिए मीनिमम दो फैक्टर होना चाहिए भाज्य के लिए एक तो वो संख्या खूद हो बाकी ये कोई और संख्या हो तो ये खूद भी वही हो जाएगी और 1 भी वही हो जाएगी ऐसा संभव नहीं होगा समझ रहे हो कि नहीं कोट मेरिजवाले से पूछो उनके लिए गवाही लगते हैं दो तीन ठी अब वो गवाही खूद अपनी नहीं दे सकते हैं उसके लिए उनको ले जाना पड़ता है साथी लोग को देखो समझों यहां पर क्या वन ना भाजे है ना भाजे अब अगर भाजे संख्या की बात करें सबसे चोड़ी तो फोर है टू में सी सही है अगला में जवाब तो तीन में निम्निलिकित में से सबसे बढ़ी अभाजे संख्या कौन से बताओ सबसे बढ़ी अभाजे संख्या बताओ हा बहुत अच्छा बईया बेरे गुड़ अनंद तीन में डी अब आजे संख्या सबसे बड़ी कोई भी संभो नहीं है सब बड़ी से बड़ी है जैसे दुनिया देश में ना हम तुमसे ग्यानी तुम हमसे ग्यानी वैसे कोई किसी ज़्यादा बड़ा ग्यानी नहीं है बहुत अनंद ग्यानी वाले पड़े है फोर नंबर सवाल में जवाब दीजिए चार नंबर में कहरा कि 30 के कितने गुरज संभव है इन में एक आठी गुरज दिया भी है क्या वो संभव है चार में बताओ 30 के गुरज जो संभव है वो साथ है इवाला सही है चार में इव बोल सकते हो देखो पढ़ने के बाद अब भ्यासप्रस्न रेडी होना चाहिए आज था ना कुछ कुछ चन प्रियंका पटेल जी कमेंट आ रहा आपका 70 से 90 के बीच कितनी अभाजे संख्याएं है 70 से 90 के बीच में कितनी अभाजे संख्याएं है बताओ सोच के बताओ 72 तो होगा नहीं 73 भी होगा क्या भाजे देखो एक बार 75, 76, 77, 78 होगा नहीं 89 भी होगा साइद 80, 82, 83 भी होगा क्या देखो एक नजर में हमरे समस्ते दभाईया यह नहीं है पांठी एक बार देख लो एक नजर इनमें 88 ऐसी भी होगी जो भाजे भी हो जाए देखो तो 70 से 90 लिखा है एक बार देख लो एक नजर से अब आज संख्या के कितने गुड़न खंड होते हैं बताओ 6 में 6 में बताओ अगर 6 में 5 अब गुड़न खंड होते हैं तो तुम लिख तो 5 ऐसे पांच 6 कामा 5 तो का नहीं मज़ा आवतिया तैसे लेला ना आपसन में लेला 5 2 3 1 चलो आपसन बताओ बहुत अच्छा अब आज संख्या के गुड़न खंड दो होते हैं किसी संख्या के तीन अब वर्तक हैं तो संख्या भाजय भाजय होगी या इन में से कोई नहीं होगी पताओ जनाब जबाद दीजिये अगर 3 है तो संख्या भाजय होगी कमपोजिट नंबर होगी तो इनी बातों के साथ आज का कहानी इंड होती है चलते चलते याद रखना कि अगर आप फ्री पढ़ना चाहते हो और डेली पढ़ना चाहते हो तो भाईया बाबू सबही हमें न टेली गराम पर जरूर जोइन कर लीजिए क्योंकि सारी क्लास का लिंक इंफॉर्मेशन सब इसी पर मिलता है वाटसप पर डेली हम सेयर नहीं कर पाते हैं तो अगर फिरी पढ़ना है हर दिन पढ़ना है तो हमें टेली गराम पर जरूर जोइन करें भूले नहीं हर जगा नाम है वही PBR Study क्या नाम है हर जगा PBR Study नाम है मनीशा सिंग जी कमेंट आपका आ रहा है सिलपी जी कमेंट आ रहा है नीद आ रही सबको आ रही मुझे भी आ रही मेरी वाली पता नहीं कहां चली गई अरे मतलब नीद इफले नहीं आ रही है आएगे वे चलो फिर बंद करते हैं ताइंक्यू क्लास को सेयर करें ज्यादा फे ज्यादा सावन बैचारा बेसिक मैद में एकाईस तारीक से तो जो कंडिडेट बेसिक मैद वाले हैं वो नमबर पे संपर्क करें एकाईस तारीक से जोईन करें